हेलो फ्रेंड्स, सबकी विश होती है कि अपने कार का या बाइक का नंबर यूनिक हो, फैंसी हो। तो ये फैंसी नंबर के लिए हम लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं आरटीओ में। ये परिवहन का वेबसाइट है, ये वेबसाइट पे जाके आपको ऑनलाइन सर्विसेज में जाना है और यहाँ एक टैब है फैंसी नंबर बुकिंग, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको एक यूज़र बनाना है। यहाँ, यहाँ न्यू पब्लिक यूज़र पे क्लिक करके यहाँ आपका जो स्टेट है वो सिलेक्ट करना है। अभी अ, सभी इंडिया के सभी स्टेट्स में ये अ, सुविधा उपलब्ध नहीं है, बट इतने सारे स्टेट्स अवेलेबल है, इसमें ये सर्विस अवेलेबल है। तो आपका जो स्टेट है वो सिलेक्ट करके आपको अ, ये डिटेल्स भरनी है। एक यूज़र नेम देना है, यूज़र आईडी और मोबाइल नंबर करेक्ट डालना है। और वापस ये कैप्चा फिल करने के बाद साइन अप करोगे तो आपके ये ईमेल आईडी पे एक मेल आएगा, ऐसे रहेगा, और जिस पे आपको पासवर्ड और लॉगिन डिटेल्स होगी। और पासवर्ड लॉगिन लॉगिन से आपको कनेक्ट करना है और फिर से पासवर्ड रीसेट करना है। साइन अप सक्सेसफुली होने के बाद इस तरह का मैसेज आपको दिखेगा और फिर यह साइन इन पे आके आपके ईमेल आईडी में जो यूज़र नेम में पासवर्ड है उससे कनेक्ट कर कनेक्ट करने के बाद इमीडिएट आपको पासवर्ड, वो जो पासवर्ड आया है उससे एक नया पासवर्ड आपको रीसेट करना है और फिर से आपको लॉगिन करना है। और लॉगिन करने के बाद इस तरह का पेज आपके सामने आएगा। यहाँ काफ़ी सारी डिटेल्स दी है और यहाँ फैंसी नंबर की डिटेल्स दी है, सीरियल नंबर, पर्टिकुलर्स दिया है, प्राइवेट सीरीज़ के लिए क्या चार्जेस रहेंगे, ये पर्टिकुलर में सीरीज़ रहेगी, और ट्रांसपोर्ट, आपका vehicle ट्रांसपोर्ट vehicle है तो उसके लिए क्या चार्जेस रहेंगे, ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ डिटेल में दी है, आप उसे ध्यान से पढ़ें। और उसके बाद यह नंबर सिलेक्शन पे आपको क्लिक करना है। नंबर सिलेक्शन पे क्लिक करने के बाद आप जिस स्टेट से हो उस स्टेट का आरटीओ जहां आप रहते हो वो आरटीओ सिलेक्ट करना है, vehicle टाइप सिलेक्ट करना है, ट्रांसपोर्ट है, नॉन ट्रांसपोर्ट है, और कैटेगरी भी सिलेक्ट करना है। ये डालने के बाद ये ऑप्शन आएगा। इस तरह से ये सारी डिटेल्स भरने के बाद आपको ये नीचे चार्ट दिखेगा। इस चार्ट में ये नंबर है, जो नंबर के लिए कितना चार्जेस लगेगा वो है, और इसमें से कुछ नंबर अवेलेबल है कि नहीं चेक करने के लिए है रजिस्ट्रेशन नंबर स्टेटस पे जाना है। ये रजिस्ट्रेशन नंबर स्टेटस पे जाने के बाद कुछ इस तरह विंडो दिखेगा आपको। जो रेड है it means block number, ये नंबर आपको नहीं मिलेंगे, और जो ग्रीन है वो अवेलेबल नंबर है। तो इतने सारे अवेलेबल नंबर है, हर एक नंबर का अलग-अलग कॉस्ट है। जैसे अभी मैं ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो सिलेक्ट करता हूँ, लेट्स सी क्या कॉस्ट है उसका।
सी मैंने दो नंबर सिलेक्ट किए हैं, zero zero one zero, zero zero two zero. दोनों का मुझे हर एक का फोर्टी फाइव थाउजेंड एक नंबर का फैंसी नंबर का कॉस्ट पड़ेगा। अगर आपको ये परवड़ता है, आपको फिर भी इतना कॉस्टली है फिर भी आपको चाहिए तो आपको यह सिलेक्ट करना है नंबर जो चाहिए वो, और कंटिन्यू टू रजिस्टर पे जाना है। हर एक स्टेट का अलग-अलग प्रोसेस रहेगा, हर एक स्टेट का नंबर अलग रहेगा, कॉस्ट अलग रहेगा। तो ये मैं गोवा के लिए बता रहा हूँ, बट वेबसाइट सेम है, प्रोसेस सेम है, आप फॉलो कर सकते हैं। ये सब डिटेल्स आपको भरनी है, ध्यान से भरनी है जिसमें कोई गलती ना हो। और सब कुछ भरने के बाद आपको यहाँ डिक्लेरेशन पे क्लिक करके सबमिट करना है। जैसे आप डिटेल्स भर के सबमिट करते हो तो आप पेमेंट वाले पेज पे आओगे। इस तरह से पेमेंट वाला पेज आएगा। यहाँ आपको गाड़ी का जो सिलेक्ट किया हुआ नंबर है और यहाँ डिक्लेयर करके आपको पेमेंट करना है, जो फोर्टी फाइव थाउजेंड यहाँ पे करके आपको पे पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज पे यहाँ ई चालान सिलेक्ट करके कंटिन्यू। नेक्स्ट पेज पे यहाँ कैप्चा फिल करके डिटेल्स चेक करके इनिशिएट पेमेंट करना है। नेक्स्ट पेज पे इतने सारे पेमेंट के लिए ऑप्शन है। एसबीआई कार्ड से आपको कोई चार्ज नहीं है, अदर बैंक के डेबिट कार्ड से कोई चार्ज नहीं है, बट क्रेडिट कार्ड से आप पेमेंट करते हो तो यहाँ आपको ट्रिपल सिक्स अमाउंट चार्जेस लगेंगे। जो सूटेबल पेमेंट आपको सूट करता है उस पर क्लिक करके आपको पेमेंट करना है और ई चलन रिसिप्ट आपके पास रखना है। Thanks for watching this video. इसमें जो जो अपडेट्स आते रहेंगे मैं उसके वीडियो बनाते रहूँगा और मेरे चैनल पे अपलोड करते रहूँगा। Thanks for watching this video. Hope you like it.